नमस्कार। Satta Ka Sangarsh, लोकसभा चुनाव 2024 और आज सबसे बड़ा शो आपके सामने रखने जा रहे हैं। अभी मैं आपको जनता की तादाद दिखाऊंगा जो यहां शेरपुर में मौजूद है। शेरपुर वो जगह, वो गांव जो एशिया के सबसे बड़े गांवों में शुमार किया जाता है। शेरपुर वो जगह जो अपने शहीदों के लिए जानी जाती है। और आप जिस जगह पर मैं मौजूद हूं, यहां पर खड़े होंगे तो रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इसकी बहुत बड़ी वजह यह है कि यहां पर एक शहीद स्मारक, शहीद स्तंभ लगा हुआ है, डॉक्टर शिवपूजन राय और बाकी के अष्ट शहीद। ये वो शहीद हैं जिन्होंने अपनी जान की परवाह किए बिना देश के लिए, हमारे लिए, यानी आने वाली पीढ़ियों के लिए अपनी जान को बलिदान करने से भी गुरेज नहीं किया। और आज ऐसे ही शानदार गांव शेरपुर की बहुत ही बेहतरीन जनता मेरे साथ मौजूद है और बड़ी तादाद में लोग यहां पर मौजूद हैं। शेरपुर का ये शहीद स्मारक, इसका महत्व आपने चुनावी जितने भी मंच सजे हैं उनमें भी देखा। जब Ghazipur की बात हुई तो Ghazipur और बलिया, इन दोनों के लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण जगह है। और यहां पर अब मैं सबसे पहले आप सबका स्वागत करता हूं। एक बार जोरदार तालियां अपने लिए बजाइए। आज मेरे साथ शेरपुर की गणमान्य जनता मौजूद है, कई खासो आम लोग यहां पर मौजूद हैं। साथ ही साथ क्योंकि Satta Ka Sangarsh में हम राजनीति के धुरंधरों से बातचीत करते हैं, तो राजनीति के धुरंधर मेरे साथ मंच पर मौजूद हैं, जिनसे मैं आपका तारुफ एक एक करके करवाऊंगा और इनसे हम बातचीत करेंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं Satta Ka Sangarsh लोकसभा चुनाव 2024 की, और ये है शेरपुर। शेरपुर जिसे शेरों की धरती कहा जाता है, और इसी शेरपुर में आज यहां की जो जनता है वो हमारे साथ मौजूद है, इनसे हम बातचीत करेंगे। और साथ ही साथ मेरे साथ मंच पर जो मेहमान मौजूद हैं, एक एक करके उनका परिचय आपसे करवा देता हूं। मेरे साथ सीताराम राय साहब मौजूद हैं, जो कि कांग्रेस को का प्रतिनिधित्व यहां पर करेंगे, मैं आपका स्वागत करता हूं। साथ ही साथ राकेश राय साहब मेरे साथ मौजूद हैं, जो इस वक्त समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता के तौर पर यहां मौजूद हैं। मेरे साथ यहां पर शशांक शेखर जी भी मौजूद हैं, जो भारतीय जनता पार्टी को यहां पर रिप्रेजेंट कर रहे हैं। और साथ ही साथ मेरे साथ खास मेहमान के तौर पर रघुनंदन भदौरिया जी भी जुड़ चुके हैं, जो कि पूर्व विधायक हैं कानपुर के, स्थानीय राजनीति को, पूर्वांचल की राजनीति को, यहां के मुद्दों को अच्छे से जानते हैं, तो उनसे भी इन मुद्दों पर बात करेंगे। सबसे पहले सवाल मैं आप लोगों से करना चाहूंगा, यानी जनता से करना चाहूंगा, क्या शेरपुर पहले से बदला है पॉजिटिव मायनों में, यानी सकारात्मक पहलुओं के लिहाज से? जिनको लगता है कि बदला है वो हाथ ऊंचा करें।
बहुत बदल गया है। जिनको लगता है बहुत बदल गया वो दोनों हाथ ऊंचे करें। हाँ, अब समझ में आता है। यहां पर कई बातें होती हैं और इन बातों में जब मैं शहीद स्मारक की बात करता हूं, शहीदों की बातें करता हूं, तो बात आपने देखा कि अंतिम चरण का जब चुनाव आया उसमें एक बड़ा मुद्दा यह सामने आया था कि कहीं ना कहीं आर्मी, यहां के युवाओं में जो जोश है, उस जोश को भी राजनेताओं ने पूरा पूरा ध्यान रखा और उन मुद्दों को उठाया गया। विपक्ष की तरफ से कई काउंटर किए गए, तो वहीं पर सत्ता पक्ष ने भी शहीदों को याद किया या सेना की बात की। क्यों ऐसा हुआ यह भी समझने की कोशिश करेंगे, शेरपुर के मुद्दे भी समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन आगे बढ़े उससे पहले मैं शेरपुर और Bharat Express का एक नाता भी आपको बताना चाहता हूं। आप जानते हैं सब लोग, ज्यादातर लोग जानते हैं। तो Bharat Express जो कि देश का एक सबसे तेजी से बढ़ता हुआ राष्ट्रीय चैनल है, उसके बीज कहीं ना कहीं शेरपुर में है, क्योंकि जो Bharat Express के सीएमडी हैं उपेंद्र राय, वो इसी गांव से हैं, इसी गांव से निकले और आज उन्होंने Bharat Express के जरिए देश का एक बहुत ही उभरता हुआ और लोकप्रिय चैनल जनता के सामने, देश के सामने रखा है। ये जानना इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि इस जगह ने, इस गांव ने, आप गांव सुनकर सोचते हैं कोई बहुत छोटी सी जगह, इस जगह ने आपको ऐसी कई प्रतिभाएं दी हैं। जब मैं यहां पर आया था तो यहां पर वॉलीबॉल के कई सारे प्लेयर्स थे और मुझे पता लगा कि यहां पर हर बार 4 से 5 खिलाड़ी राष्ट्रीय टीम में चयनित होते हैं। उनके लिए भी एक बार तालियां, और उनमें से कुछ खिलाड़ी मौजूद भी हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं Satta Ka Sangarsh की। और जनता, आप अपने अपने मुद्दों के साथ तैयार हैं? तैयार हैं? जोर से बोलिए फिर एक बार। हाँ, ऐसा लगना चाहिए। और इनके बीच में मेरे सहयोगी मुकुंद शाही भी मौजूद रहेंगे, देवनाथ भी मौजूद रहेंगे। हम दोनों को मैं आप दोनों से भी गुजारिश करूंगा कि आप जनता के जो सवाल रहेंगे वो हम तक पहुंचाइएगा। तो शुरुआत करते हैं, और शुरुआत हमेशा विपक्ष से होती है, क्योंकि कहा जाता है विपक्ष जो है वो जनता की आवाज के तौर पर होता है। लेकिन विपक्ष की क्या ये स्थिति रही या नहीं रही, ये जरा समझने की कोशिश करते हैं इन चुनाव में। सीताराम राय साहब, कांग्रेस को बहुत सारे समझौते करने पड़े और इन समझौतों में सबसे जो गंभीर मुद्दा रहा वो ये रहा कि समाजवादी पार्टी के साथ एक बार फिर आप समीकरण बनाकर चुनावी मैदान में उतरे हैं। आपको क्या लगता है कि कांग्रेस जो है वो अपनी खोई जमीन को उत्तर प्रदेश में पा पाएगी, और अगर पाएगी तो कैसे?
हेलो।
संविधान बचाने की लड़ाई चल रही है। इस संविधान बचाने के तहत इस हिंदुस्तान में ऑल इंडिया, पूरे हिंदुस्तान स्तर पर इंडिया अलायंस का गठबंधन हुआ है और हमारे पास कोई मजबूरी नहीं थी, इसको सत्ता को हटाने के लिए हम लोगों का अलायंस बना हुआ है।
आप अपनी खोई जमीन को हासिल करना चाहते हैं, यही एक बात दिखाई पड़ती है। मजबूरी का गठबंधन ये दिखाई,
नहीं, मजबूरी का कोई गठबंधन नहीं है, दोस्ताना गठबंधन है।
दोस्ताना गठबंधन है कितने लोगों को लगता है? दोस्ताना गठबंधन, मजबूरी का गठबंधन है कितने लोगों को लगता है?
ना। मैं इससे बस एक ही बात का अंदाजा लगाता हूं कितने लोग किसके साथ में हैं। <laughs> तो अब हम बात समाजवादी पार्टी की करते हैं। राकेश जी, मैं आपसे जानना चाहूंगा, आप इस बात को बताएं कि क्या आपको लगता है कि समाजवादी पार्टी जिसने 2022 के चुनाव में एक अच्छा प्रदर्शन किया था, वोटिंग परसेंटेज बढ़ा था, कांग्रेस से हाथ मिलाते हैं तब तब परेशानी में पड़ जाते हैं?
सबसे पहले मैं शहीदों की धरती को प्रणाम करता हूं और कुछ कहूं कहा नहीं जाता, चुप रहूं चुप रहा नहीं जाता, ये दर्द वेदनाएं वतन सह रहा हूं सहा नहीं जाता। बड़ी तकलीफ में यह देश बड़ी तकलीफ में है। धर्म बड़ी पवित्र चीज है, धर्म को नकारा नहीं जा सकता, लेकिन जब धर्म राजनीति में प्रवेश कर जाता है अपने गंदे स्वरूप में, तब वहां अनर्थ होता है और उस अनर्थ से जनता को बचाने के लिए सबको एक होना पड़ेगा।
स्पष्टता से बताइए। ये तो एक बात हो गई कि आपने सतही तौर पर कुछ बातें कही, कौन से मुद्दे हैं खास तौर पर इस क्षेत्र की जनता
सबसे बड़ा मुद्दा है धर्म को राजनीति से अलग रखा जाए, या फिर धर्म को यदि राजनीति से जोड़ा जाए तो धर्म के सही अर्थों के रूप में जोड़ा जाए। कोई भी, मैं इतिहास का विद्यार्थी रहा हूं, विश्व इतिहास में हमारा जो भी हमारी सोच बनी है वह यह है कि दुनिया का कोई भी धर्म, सनातन धर्म ही नहीं बल्कि दुनिया का कोई भी धर्म झूठ बोलने की इजाजत नहीं देता। दुनिया का कोई भी धर्म चोरी करने की इजाजत नहीं देता।
जैसे मतलब क्या आप कौन
जैसे चंदा चोर।
और ये आपके सवाल होंगे। देखिए, मैं चाहता हूं पॉलिटिकल पार्टी के जितने प्रवक्ता हैं वो आपस में अपने अपने जो भी सवाल रखें, क्योंकि बीजेपी भी निश्चित तौर पर अपने।
एक मिनट सुन लिया, एक मिनट सुन लिया जाए। जैसे जब आपने उदाहरण सहित स्पष्ट जानना चाहा तो यहाँ प्रबुद्ध लोग बैठे हैं, वो जान जाएंगे यदि हम कम भी कहेंगे तो। लेकिन जब आपने स्पष्ट जानना चाहा है तो सीधी सी बात है, धर्म बड़ी पवित्र चीज है। दुनिया के किसी भी धर्म में झूठ बोलने की इजाजत नहीं दी जाती। हमारा प्रधानमंत्री, कहना नहीं चाहिए, बड़ी तकलीफ होती है क्योंकि, लेकिन ऑपरेशन तो करना पड़ेगा, बिना ऑपरेशन के काम नहीं चलेगा। दुनिया का कोई भी धर्म बता दिया जाए जो झूठ बोलने की इजाजत देता हो।
जो चोरी करने की इजाजत देता हो।
ठीक है, चलिए, आपने एक बात को रखा और वो पुरजोर तरीके से रखा। जब कई बार कोई बात कही जाती तो ऐसा लगता है कि ये प्रोमिनेंट मुद्दा है जिसको आप उठाना चाहते हैं। अब भारतीय जनता पार्टी की बारी है, दो नेता मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं, तो मैंने जैसा कहा था कि रघुनंदन जी से तो मैं थोड़ा स्थानीय मुद्दों पर और राजनीति पर बातचीत करूंगा, लेकिन शशांक शेखर जी जो इस मंच पर भारतीय जनता पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, शशांक जी मैं चाहूंगा कि आप इन आरोपों के विषय में, जो झूठ के आरोप हैं या अलायंस बनाकर जिस तरीके से तैयारी की गई कांग्रेस और समाजवादी पार्टी के, ये कुछ ऐसे मुद्दे रहे जिसने ये बताया कि कम से कम आप लोगों को चुनौती देने के लिए कुछ तैयारियां तो की गई हैं इनकी तरफ से, ऐसे ही पीछे नहीं हो गए। और फिर जिस तरह से तीखे प्रहार हुए उससे लगता है कि इनकी बातों में कुछ असर तो रहा होगा कि कुछ बयान आ रहे हैं।
सर्वप्रथम मैं अपने इस अष्ट शहीदों की धरती को नमन करता हूं और यहां बैठे हुए उस गांव के नागरिकों को अभिनंदन करता हूं, वंदन करता हूं, स्वागत करता हूं। Bharat Express वे के सीएमडी और एडिटर इन चीफ, जिनके नेतृत्व में आज मुझे लगता है कि मोहम्मदाबाद विधानसभा में पहली बार इस तरीके का कार्यक्रम हो रहा है, इसलिए मैं बाबू उपेंद्र जी को भी अपनी तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं देता हूं। सवाल आता है, लोग कह रहे हैं संविधान, संविधान को जिसने ताक पे रखा, जिसने धर्म से जोड़ा, वही लोग आज संविधान बचाने की बात कर रहे हैं। भारत डॉक्टर अंबेडकर ने कहीं नहीं लिखा है कि धर्म के आधार पे किसी को आरक्षण दिया जाए और किसी को विशेष सुविधा दिया जाए। इस देश में जिन लोगों ने दो विधान, दो संविधान और दो प्रधान की बात की, वो संविधान की बात करते हैं। आज यह धरती गवाह है, पूरा सुनिए सुनिए, पूरा देश 47 में स्वतंत्र हुआ था, लेकिन इस गांव के लोग राष्ट्रीय सोच रखते हैं और यह मोहम्मदाबाद 1942 में ही 18 अगस्त को स्वतंत्र हो गया था।
आएंगे आपके पास, आएंगे, सबके पास आएंगे।
तो यहां के सारे लोग बुद्धिजीवी हैं और राष्ट्रीय सोच रखने वाले लोग हैं, इसलिए देख रहे हैं आप भारतीय जनता पार्टी के समर्थकों की संख्या।
एक मिनट सुन लेते हैं एक एक करके, एक एक सुन।
विपक्ष, मैं बता रहा हूं, देश में देखिए चंदा चोर की एक बात हो रही है।
देखिए, नारेबाजी के लिए बहुत समय मिलेगा, आपका शो है, आप उत्साह सुनिए भी, आपके ही नेता है।
जिस पार्टी इस देश में एक बड़ी पार्टी थी जिसने लंबे समय तक सत्ता में रहा, उसका अध्यक्ष भी घोटाले में जब आता है, 2G spectrum जैसे घोटाले, कोयला जैसे हजारों करोड़ के घोटाले हुए हैं, वे लोग चोरी की बात करते हैं। इस देश में 2004 से लेकर के और 14 तक 2004 से लेकर के 14 तक जब इस देश के लोगों में राजनीतिक लग रहा था कि राजनीति में भरोसे का संकट पैदा हो रहा है, तो इस देश में एक गरीब मां के गर्भ से पैदा हुआ बेटा आता है और भारत के प्रधान सेवक की कुर्सी पर बैठता है और लगातार आज 10 वर्षों तक जनता का विश्वास हासिल किया और जो कहा वो किया, यही नहीं किया।
बिल्कुल एक एक करके।
ख्याल करिए, 20 साल 25 साल की जितनी परियोजनाएं थी, हम जनता से जुड़े हुई बातों की बात करते हैं, जो कहते हैं वो करते हैं। पीछे की जो परियोजनाएं थी, 5,000 करोड़ की परियोजना, 14 में 25,000 करोड़ की परियोजना उसको पूरा करने में लगा, लेकिन हमारे प्रधानमंत्री ने उन परियोजनाओं को पूरा करने का भी काम किया।
ये आपने एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट दिया है और मैं आऊंगा दोबारा आपके पास आऊंगा और आप भारतीय जनता पार्टी के और रुख को भी समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन समाजवादी पार्टी और कांग्रेस निश्चित तौर पर इसके बाद काफी सारी काफी बातें कहना चाह रही होंगी और इसलिए भी कहना चाह रही होंगी क्योंकि ये जो संविधान को लेकर बातें हुई हैं, बाकी मुद्दों को लेकर बातें हुई, हमने देखा प्रधानमंत्री मोदी, गृह मंत्री अमित शाह, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ सभी अपनी रैलियों में इन मुद्दों को उठा रहे हैं और आपको एक एक करके कटघरे में खड़ा कर रहे हैं। इमरजेंसी की बात भी आती है, ये भी बताया जाता है कि संविधान के साथ किसने खिलवाड़ किया, ये इस तरह के आरोप भारतीय जनता पार्टी की तरफ से आप पर लगाए जाते हैं। अब आप क्या कहेंगे, एक एक करके, पहले आप अपनी बात।
हेलो, रही बात चोरी की, तो बंगारू लक्ष्मण के पूरा बेड के अंदर पैसा मिला, भाजपा के अध्यक्ष थे। वादा की बात रही, 2 करोड़ हर साल नौकरी की, 15 लाख खाते में। कहाँ गए सब मुद्दे, कहाँ देखा गए?
अच्छा, बेरोजगारी मुद्दा है क्या?
अपने अपने आप
एक एक करके ये बताइए कितने लोगों को लगता है कि है। चलिए आपका सवाल जरा और थोड़ा मजबूत, कितने लोगों को लगता है बेरोजगारी मुद्दा इस चुनाव में? इस बार है नहीं है, कितने लोगों को लगता है? देखिए मुझे पता है कहां से। <laughs> आप अपनी बात पूरी करें।
अपने आप 70 बरस का लोग मांगते हैं और 4 बरस पर नौजवानों को कहते हैं घर जाओ। ये कैसा वादा है? किस मुद्दा?
आप अग्निवीर योजना की बात कर रहे हैं जी, ठीक है।
अग्निवीर योजना का
मैं अग्निवीर पर बात करना चाह रहा था क्योंकि मैं शहीदों की धरती पर मौजूद हूं और ये मुद्दा इसी जगह पर उठाया भी गया Ghazipur में।
है? जो 400 का सिलेंडर था वो 1100 में बेचा जा रहा है।
जी ठीक है। रघुनंदन जी, आप क्योंकि चुनावी राजनीति से भी जुड़,
और ये विकास की बात करते हैं, घोटाले की बात करते हैं।
ठीक है, चलिए आपने,
बीफ कंपनी से 250 करोड़ का चंदा लिया गया,
ठीक है,
कहाँ गया?
आपने एक एक करके जो मुद्दे,
कोविशील्ड का से चंदा लिया गया, वो कहाँ गया?
ठीक है, चंदे की बात आपने कही है, आपने नौकरी और बेरोजगारी का मुद्दा उठाया है, ये इन मुद्दों पर रघुनंदन जी आप जमीन पर रहते हैं, यहाँ पर तो मैं देख रहा हूं कि देखिए आम जनता ही किसी की सपोर्टर होती है, किसी के खिलाफ होती है, ये आम जनता ही चुनाव लड़ती है, आप लोग चेहरे के तौर पर होते हैं किसकी बात जच जाए। लेकिन यहां पर भी मैं देख रहा हूं दो खेमे दिख रहे हैं, बराबर बराबर से, एक तरफ दूसरी तरफ। आप मुझे जमीन की हकीकत बताइए, क्या बेरोजगारी मुद्दा नहीं होगा, महंगाई मुद्दा नहीं होगा?
सबसे पहले तो हम आपके Bharat Express चैनल को धन्यवाद देते हैं जो आम जनता में खुली बेबाक बात करने के लिए आपने ये कार्यक्रम रखा। दूसरी बात, सब मैं इस शेरपुर गांव को, ये बहादुरों के गांव के, ये शहीदों के गांव को मैं नमन करता हूं, जहां 1942 में 8 लोग तहसील में सीने पे गोली खाई और 3 लोग गांव में गोली खाई और 99 लोग आज तक शहीद हुए। इस शेरपुर गांव को मैं बधाई देना चाहता हूं। मैं कहना चाहता हूं समाजवादी पार्टी और कांग्रेस से, थोड़ा तो शर्म करो, जहां बैठे हो उसका तो नाम उज्जवल से बोलो। जिन्होंने आपको आज़ादी की धुरी दिखाई और जहां पर कांग्रेस ने फायदा उठाया और सत्ता आसीन हुए, उनको मत भूलो। ये शेरपुर गांव है और शेरों का गांव है। और मैंने ये जान लिया है कि महंगाई और बेरोजगारी का मुद्दा इन्हें दिख रहा है, इनको ये नहीं दिख रहा है कि माननीय मोदी जी की योजनाएं क्या हैं। माननीय मोदी जी ने कोरोना काल में एक एक वैक्सीन लगवाई, आपको मालूम, यही कांग्रेसी यही सपाई कहते थे ये मोदी जी की वैक्सीन है, और जब रुपया लगने लगा तो चोरी से वहां पर ये चोरी से वहां लगवाने जाते थे और वैक्सीन लगवाने का काम किया। ये बात चोरी कहते हैं। आप 80 करोड़ का जो भोजन दे रहे हैं उसमें जरा यहाँ बैठे हैं, जरा यह बता दें कौन फ्री का राशन मोदी और योगी का नहीं ले रहा है। ये सब ले रहे हैं, ये जो कर रहे हैं आप सबको मालूम है। ये मुद्दा है, ये राष्ट्रीय मुद्दा है। मोदी जी ने गारंटी ली है कि 80 करोड़ का भोजन मैं फिर 5 साल दूंगा, और मोदी जी की गारंटी है। और ये देश की, मोहम्मदाबाद देश की ये जनता समझ रही है और ये भी समझ रही है कौन सही है और कौन गलत है।
ये बार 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 जो एक मुद्दा उठाते, अभी फिर उठाएंगे, क्योंकि ये कहेंगे कि आपने नौकरियों का वादा किया था, आपने पैसा बैंक अकाउंट में आएगा इसका वादा, ये फिर से उठाएंगे। इसलिए मैं चाहता हूं कि इस पर भी आपका कोई स्पष्टीकरण है तो वो रखें।
मैं एक बात कहना चाहता हूं, इनको ये नहीं मालूम है, अभी 70 साल के ऊपर वालों को 5-5 लाख का जो बीमा, जो फ्री दवाई जा रही है, ये किसके खाते में जाएगी? बोलो किसके खाते में जाएगी? 70 साल के बुजुर्गों के खाते में जाएगी। ये जो आप देख रहे हैं, ये रोजगारी की और बेरोजगारी की भारतीय जनता पार्टी उनको सशक्त, हमारे यहाँ के व्यापारी, छोटे व्यापारी, चाहे कुम्हार हो, चाहे कहार हो, और चाहे हमारे बड़ई हो, और चाहे हमारे एक मिनट, चाहे हमारे बीच में महिलाओं को काम करना हो, उन सबके लिए प्रशिक्षित।
बाबा आएंगे, आपके पास आएंगे, वहां पर आएंगे आएंगे। अच्छा आइए तो सही है बाबा, आपकी बात को सुनेंगे। माइक पे बोलिएगा, माइक पे बोलिएगा, माइक पे बोलिएगा, माइक पे आइए।
अभी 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 मैं बता रहा हूं, इनको सबको प्रशिक्षित करने के लिए, हाँ, इनको सबको प्रशिक्षित करने के लिए भारतीय जनता पार्टी के मोदी सरकार ने जगह जगह प्रशिक्षण देकर नौकरी की बात करते हो आप, नौकरी इतनी लग गई है कि हर व्यक्ति एक नौकरी देने वाला पैदा कर दिया है।
हाँ, एक मिनट, यहीं रोकिए इनको, इनको यहीं रोकिए, बाबा को बात सुनेंगे, इनकी बात सुनेंगे, यहीं रोकिए, देव उनको रोक। ठीक है, देखिए यहां पर बड़ी तादाद में जी रघुनंदन जी, अब एक एक करके क्योंकि हमारे साथ कई मेहमान मौजूद। आइए बाबा आइए, अपनी बात बोलिए, इधर आइए।
मैं जाऊं? ठीक है, चलो।
हमारे सहयोगी देवनाथ जरा सुनेंगे। देखिए जनता में जितने भी लोग हैं, अब एक एक करके, एक एक रघुनंदन जी सुन लेते हैं उनकी बात, आम लोग क्या कहते हैं देवनाथ जरा।
देखिए देखिए देखिए, बहुत जरूरी है कि आम लोग क्या कहते हैं। जरा इधर आइए। इससे पहले थोड़ा माहौल थोड़ा हल्का करते हैं, कुछ इस तरह से कि काश कोई ऐसी हवा चले, कौन किसका कितना पता चले। ताली बजा दीजिए, अब तो बहुत बढ़िया माहौल है। हाँ, ये बताइए, ये कह रहे हैं कि सब देश विकास हो रहा है, बहुत आगे बढ़, आपको कुछ मिला?
हमनी के तो कहत रहन कि 5 लाख रुपया के के देले बान, ई तो पूछा तो नहीं हुए।
के कहल है?
के के देले बानन? हम गरीब आदमी जब बाहर नहीं दवाई करे के देले बानन, कहाँ देले बानन? हाँ, आदमी को देले बानन, हमनी के आदमी के नखन देले।
अरे ठीक है, पूछ लेते हैं, ठीक है, पूछ लेते हैं, जान लेते हैं। जरा इधर आइए, जरा इधर आइए, आप आइए, खड़े हो जाइए। ये बताइए कि मोदी सरकार की गारंटी है, उससे सहमत है?
बिल्कुल सहमत हैं। इतना सौगात मोदी सरकार ने दिया है।
और देखिए शेरपुर की एक पहचान है, उस पहचान को और देखिए कहीं और शो होता है तब भी इस तरह की गर्मा गर्मी में कई बार देखता हूं इस तरह की बहसबाजी होती है। पर मेरा आपसे निवेदन है कि आप लोग सब एक गांव के एक परिवार के लोग हैं और यहां पर भी मंच पर जो मौजूद हैं आपस में एक दूसरे के खिलाफ बोल रहे हैं, लेकिन मंच से उतरकर और बाहर तो हम सब एक ही हैं। <laughs> सबको अपने मुद्दे रखना है। बहरहाल हाँ, ऐसे जोरदार तालियां सब बजाइए एक बार।
बिल्कुल।
अब जो बहुत सारे सवाल हैं जो उठ गए हैं अभी, क्योंकि जनता की तरफ से भी शशांक जी कई बातें आई, मैं चाहूंगा उसको एड्रेस करें कि कई लोग हैं जो बेरोजगारी का मुद्दा फिर भी उठाते हैं, महंगाई का मुद्दा उठाते हैं। ये बात भी सही है कि ये सब कुछ ऐसे दौर में हुआ जब हमने कोविड का भी एक समय देखा है और पूरी दुनिया पर इसका बहुत बुरा और नकारात्मक प्रभाव पड़ा था, उससे उभर कर हम आए हैं। तो एक भारतीय जनता पार्टी की तरफ से हमें हमेशा एक ये पक्ष आता है, लेकिन फिर भी युवाओं को लेकर क्या सोच है, किस तरीके से आप उनकी इन चिंताओं को दूर करेंगे? शशांक जी।
बेरोजगारी आखिर कहाँ किसे जाए? देश बहुत बड़ा है, 1 अरब 40 करोड़ माने 140 करोड़ लोग यहां रहते हैं और उसमें युवाओं की आबादी आप समझ सकते हैं क्या है। तो लोग यहां, हम सब एक प्रोग्राम लेके आए हैं। निश्चित रूप से मैं कह रहा हूं कि भारत का युवा जो इस देश को लोगों ने जातिवाद में बांटा था, हमारे प्रधानमंत्री ने नारा दिया, क्या केवल 4 जातियों में हमने बांटा है इस देश के नागरिकों को? नारी का सम्मान, नारी, युवा, गरीब और किसान।
मैं निश्चित रूप से कह रहा हूं, यहां काफी लोग किसान बैठे हुए हैं, किसान परिवार के लोग हैं। इस देश में जितनी भी योजनाएं संचालित होती थी वो सरकार के और सरकार के कर्मचारियों, उसके इर्द गिर्द रहने वाले लोगों तक सीमित हो जाती थी। जो लोग 6 रुपया तक कभी किसान के खाते में नहीं दिए, हम लोग 6000 रुपए किसान को 3 सीजनों में, जब खेती का एक चरम शुरू होती है, खेती की शुरुआत, उस समय किसान को 2000 रुपए देकर के निश्चित रूप से उसके मान को हमारे देश के प्रधानमंत्री ने बढ़ाने का काम किया है। युवाओं की बात जब आती है, इस देश का युवा निश्चित रूप से होनहार है, लेकिन हमने स्वरोजगार पर बल दिया और Mudra bank, stand up India, startup India के सहारे अनेकों लाखों लाखों युवाओं को रोजगार दिया गया है और वो लाखों युवा अपने साथ एक टीम तैयार करके इस देश में बेरोजगारी को खत्म करने का काम किए। ऐसा नहीं है, आप ख्याल करिए, हम सब गांव में रहते हैं, मजदूरों की स्थिति भी हम सब देखते हैं। आज कल आपको काम कराना है खेत में और आप जाइए 10 मजदूरों को खोज लीजिए, वो कहेगा आज नहीं कल, कल नहीं परसों। निश्चित रूप से स्वरोजगार को भी बढ़ावा हमारी सरकार ने दिया है और गांव में इतना काम दिया है, चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर हो या अभी यही गांव है।
एक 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 करके इन मुद्दों पर आते हैं। किसानों की स्थिति सुधरी है इस सरकार में, कितने लोगों को लगता है? जरा हाथ ऊंचा करें। जिनको नहीं लगता वो हाथ ऊंचा करें। आपको नहीं लगता, ठीक है। क्या मुद्दे हैं आपके देव, जरा एक बार इनसे।
देखिए मैं बात कर लेता हूं सीधे सीधे। अच्छा, दो खेमेबाजी है, बात अपनी इस तरह से रखा जाए कि
किसानों का मुद्दा एक बार उठाए।
इधर ये बता कि क्या किसानों की स्थिति में सुधार हुआ है, क्योंकि सरकार दावे कर रही है, लगातार दावे कर रही है कि किसानों के लिए बहुत काम किया उन्होंने, तो क्या लगातार सब ठीक बा?
मैं आपके चैनल के माध्यम से कहना चाहूंगा कि आचरण एक अलग चीज होती है, वाणी एक अलग चीज होती है। अभी तक हमारे एडिटर वो कह रहे हैं, सारे लोग कहेंगे, हम सलाम करना चाहेंगे इस धरती को, शेरपुर के गांव के शहीदों को। लेकिन एक बात कहना चाहूंगा, उस श्रद्धा का लेश मात्र महत्व नहीं होता जो आचरण में नहीं लाया जा सकता।
ताली बजना चाहिए, इस बात पर ताली सबको बजा देना चाहिए।
शहीदों के प्रति अगर है तो वाणी से नहीं आचरण से होना चाहिए। अगर कोई आकर अपना दर्द है, लेकिन उसके साथ जो सलूक होता है इस शेरपुर गांव धरती के।
ये नहीं बताया कि किसानों की बात तो टाइम, किसानों की बात तो टाइम की दिक्कत रहती है।
बात सुन लीजिए, कि ये अभी।
क्या
जो लोग ये उस दल के कार्यकर्ता हैं जिन्होंने
अरे शोर करेंगे आप
नहीं नहीं, देखिए, क्या आप
मत शोर,
यहाँ सैकड़ों कार्यकर्ताओं की हत्या कराई है।
क्या चाहते हैं? आप चाहते हैं शो हो?
ये उस दल के कार्यकर्ता हैं जिन्होंने सैकड़ों
आप चाहते हैं ये बातचीत हो? नहीं नहीं नहीं, ये गलत बात है।
शोर मत करिए, अपनी बात।
नौजवानों की हत्या कराई है। ऐसे दल के कार्यकर्ता है और आचरण की बात करते हैं, नैतिकता की बात करते हैं।
ए भाई गांव के
चलिए ठीक है, रुक जाइए देव सर,
यह कैसी नैतिकता है और कैसा
करना गांव
ठीक है। चलिए एक बार फिर मंच की तरफ आते हैं।
आचरण है आपका? जिस दल में जिस नेता के साथ काम करते हैं उसने इस
आइए, मैं आपके पास आऊंगा, आप
गांव का नाम, गांव के का
मोहम्मदाबाद की
बैठिए, विराजिए,
घर कहता,
शहीदी धरती को आतंकवादियों की धरती बना दिया है।
मैं वादा करता हूं, बैठिए आप, बैठिए, विराजिए जी।
गांव के का ना है, गांव के का ना है, ए बचवा सबकर हो, सब बोली सुना जा आदमी नियर। हाँ नहीं तो कहो जा हमनी का जाई जा, ई गांव का केहू का ना है, सबकर हो।
सुनना चाहेंगे आप? अरे भाई, समाजवादी पार्टी का रुख सुनना चाहेंगे आप?
यदि जगह समझ, हेलो सुन लिया जाए, हमारे गांव सबकर है, केहू का ना हो। जैसे मोदी जी कहता केहू प्रधानमंत्री हो जाए तो हिंदुस्तान सबकर हो जाए, ऐसा मत भ्रम पाला जा। ई गांव सबकर हो, सुने के पड़ी, आ ना सुन बजा तो कहो जा बंद करके जाई जा। हाँ गांव किसी का, गांव सबका है, किसी को भ्रम नहीं ना है। किसी को यदि भ्रम हो तो हाथ उठाए कि गांव हमार हो, के कहता कि हमार हो। हाँ गांव के कर हो, हम पूछा नहीं तनी उठ के बतावा ने गांव के कर, सबकर है बच्चा, रहे ना मत मत तू कर, सबकर हो।
मैं चाहूंगा कि हम मुद्दे,
मोदी जी प्रधानमंत्री हो, ये बात नहीं, नहीं नहीं हम ठीक है।
अभी किसानों के लिए जो काम किया गया वो गिनाए गए, महिलाओं के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए जो काम किया गया, मैं चाहता हूं आप उस पर अपना रुख।
ये क्या बात कर रहे हैं आप? अच्छा चाचा जी, आप चाचा जी हम हाथ जोड़ के पूछ रहे हैं को हाँ
हाँ चलिए बोलिए,
हमें केवल विषय में रहना है। शेरपुर के समझ में अगर यह बात नहीं आई कि विषय हमारा क्या है, तो विषय से बाहर आप लोग जाने का कस।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल एकदम आपका बात सिरोधार है बात। मैं दीजिए, हम बोलते हैं।
आप बोलिए, किसानों के मुद्दे पर बोलिए। किसानों के लिए अच्छा काम किया, ये शशांक जी का कहना है। भारतीय जनता पार्टी ने महिला सुरक्षा पर, इंफ्रास्ट्रक्चर पर, शेरपुर के अंदर जो सड़कें बनी है या अभी काम चल रहा है उसके विषय, तो मैं चाहूंगा कि आप बताएं इसको कैसे नजरअंदाज किया जा सकता है।
किसानों, एक मिनट, किसान पर हमारी बात, दो बात आप सुन लिया जाए। किसान हिंदुस्तान, एक मिनट हम बोल रहे हैं, सोच सोच के धीरे धीरे बोला जाए। किसान के बारे में हिंदुस्तान के सबसे वरिष्ठ कवि का एक लाइन है, आप सुन लें, यदि उचित हो तो आप सुन लिए। दिनकर जी, रामधारी सिंह दिनकर किसानों के बारे में कहते थे, आरती लिए तू किसे ढूंढता है मूर्ख, मंदिरों राज प्रासादों तहखानों में, देवता कहीं सड़कों पर गिट्टी तोड़ रहा, देवता मिलेगा खेतों में खलिहानों में। किसान देवता है। एक मिनट सुन लिया जाए। किसान देवता है, किसान और मजदूर देवता। हमारे बड़े बुजुर्ग लोग बैठे हैं, सारे लोग जानते भी होंगे, देवता शब्द दय धातु से बना है। हमारे भाई रमेश जी बैठे हुए हैं, हमारे सहपाठी हैं। देवता शब्द दय धातु से बना है, जो देता है वही देवता है। माता पिता हमारे देवता हैं इसलिए कि हमें देते हैं। किसान अन्न देता है, मजदूर रचना संरचना देता है, इसलिए वह देवता है। और उस किसान की दुर्दशा दिल्ली जाने के लिए नहीं है, जैसे कि हमारे बीच में किसी सज्जन ने कहा कि शेरपुर का नाम मत लिह। ए भैया, ई शेरपुर सबकर ह, ई देश सबकर ह, एमे सबकर खून गिरल बा। यदि हिंदू का खून गिरल बा देश के आज़ाद करावे खातिर, तो मुसलमान का भी गिरल बा। स्वामी सहजानंद सरस्वती हिंदुस्तान के पहले किसान नेता, उनका ये भर्सन है, उनका ये स्टेटमेंट है कि मैंने भगवान को बहुत खोजा, मंदिरों में खोजा, मस्जिदों में खोजा, तालाबों में खोजा, समुद्र और हर जगह पहाड़ों में खोजा, जंगलों में खोजा, कहीं ईश्वर नहीं मिला। किसान हमारे भगवान हैं। और उस किसान की दुर्दशा बॉर्डर सील करके कील गड़वा दी जाती है। ये किसानों की दशा दुर्दशा है। एमएसपी के लिए 700 किसान बॉर्डर पर मर जाते हैं। ये किसानों की दशा दुर्दशा है। आप के माध्यम से मैं ये जानना चाहता हूं, बताना चाहता हूं। और RN Tagore जो दुनिया का सबसे बड़ा पुरस्कार पाते हैं, वो किसानों के बारे में, मजदूरों के बारे में लिखते हैं, leave this chanting, singing and telling of beads, God can not be found in lonely corners of temple, church and mosque. He is omnipresent. He can be found wherever you desire. कहने का मतलब, इसका Hindi रूपांतरण हम कह देते हैं, ईश्वर कहीं मंदिरों और मस्जिदों में नहीं है, ईश्वर किसानों में है, ईश्वर
ठीक, आपने अपनी
60
मजदूरों
एक
वर्षों में किसानों के
में है।
भावनात्मक और भावुक पहलू भी रखा है।
लिए क्या किया है आपने?
ठीक है, आप।
60 वर्षों में किसानों के लिए क्या किया आपने? एक पॉलिसी बता दीजिए।
राय साहब, मेरा ये प्रश्न था जो अभी शशांक जी ने बात करी थी कि किसानों के लिए कार्ड बनाया गया, उनके खाते में पैसा जा रहा, या आप भी इस पर बोलना चाहें तो आप भी बोल सकते हैं विपक्ष की तरफ से, आप दोनों में से जो भी बोलना चाहे। तो जो काम किए गए हैं, नारी सुरक्षा की बात, किसान की बात, सड़कों का, ऐसा नहीं कि विकास की बात नहीं कर रही बीजेपी, ऐसा नहीं कि सिर्फ मंदिर की बात करती है या कोई दूसरी बात करती है।
मणिपुर में देखे हैं क्या हुआ किसानी सम्मान में, ये क्या हुआ सम्मान में?
देखिए, ये कुछ मुद्दे हैं जिन पर हम अभी और आप विश्वास करिए,
आप शेरपुर की
बंगाल को
आप Bharat Express
बात करिए,
भी देखिए आप,
के साथ बने रहिए, हर मुद्दे
उत्तर पर
आप
पर बात होती है।
बंगाल को भी देखिए,
मोहम्मदाबाद की बात करिए,
आज
लोकतंत्र की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं वहां।
हम शेरपुर,
आप मोहम्मदाबाद की बात करिए,
बंगाल की तरफ भी अपनी नजर करिए।
उत्तर प्रदेश सरकार का मंत्री
आप मणिपुर की बात करिए, तो आप राजस्थान की बात करिए, पूरे
आज एक
मैं कह रहा हूं ये डिबेट कहीं की कहीं चली जाएगी।
देश की बात करिए।
आज हम
आपको मणिपुर याद है, आपको मोहम्मदाबाद के
देखिए
आप बोल रहे तो नहीं ना बोले, मैं
जो
हम देखिए हम शेरपुर में हैं,
नहीं ना बोला, बोलने दीजिए मत।
कृष्णानंद जी मारे गए थे वो याद नहीं है, कृष्णानंद राय जो मारे गए थे वो याद नहीं है, मुन्ना यादव मारे गए वो याद नहीं है, यहाँ के पटेल मारे गए, राय मारे गए वो याद नहीं है, मणिपुर याद है और नहीं कोई याद है।
शेरपुर के मुद्दों की बात हो, आपके मुद्दों की बात हो तो ज्यादा अच्छा है, बाकी मुद्दे हम उठाते हैं।
आप अपने मुद्दे पे आइए, अपने क्षेत्र के आइए, मोहम्मदाबाद में आइए जहां मैं घूम रहा हूं आप सबके बीच में। मोदी योगी ने जो दिया है वो जो दिया है वो सबसे बड़ी सुरक्षा दी है।
क्या दिया है, क्या दिया बताइए? कौन सुरक्षा है?
आज स्वस्थ सबसे बड़ी सुरक्षा दी।
का बेटा कमांडर चीफ करवाता है किसान को लखीमपुर खीरी में
कोई मत, आप एक बात सुनिए, आप एक बार, सपा का नेता जो है वो जेल में आज भी है, भ्रष्टाचार में जेल में है, और जो दिया है आज बहनें याद कर रही, आज माताएं याद कर रही है, आज वो ये कह रही है कि
नहीं। कुलदीप सेंगर को देखिए, आरोपित
आराम से, आराम से,
धन्य हो योगी, आप आए हैं तो सुरक्षा
कुलदीप सेंगर है,
आराम से, आराम से,
है। या समाजवादी पार्टी की बात करते हो, समाजवादी पार्टी की बात करते हो जो परिवार में मरा है, जिसके बच्चे के लिए सांसद की टिकट ढूंढी जाती है, झगड़ा चल रहा है, आप क्या बात करते हो?
कुलदीप सेंगर को याद करिए, कुलदीप सेंगर को याद करिए आप, कुलदीप सेंगर आप परिवार नहीं है, राजनाथ का बेटा।
अरे चोरों की बात मत करो, शेरों की बात करो,
आप सारे
हाँ, आराम से, आराम से, आराम से, आराम से, आराम से, आराम
शेरों की बात करो, चोरों की बात मत करो,
सारे
से, आराम से, आराम।
चोरों की बात मत करो, अखिलेश के पार्टी के चोरों की बात मत करो, शेरों की
बंद करो।
रघुनंदन जी, रघुनंदन जी, शांत शांत शांत।
बात करो।
एक एक करके, एक एक सुनिए सुनिए, देखिए एक एक करके करेंगे तब बात आएगी।
अभी अशोक चौहान को आदर्श सोसाइटी घोटाले में राज्यसभा का सांसद बना के भेजा गया, वो चोर नहीं है। अजीत पवार को भेजा गया, वो चोर नहीं है। तमाम चट्टे हैं भरे हैं, अब कौन एक चोर नहीं है।
माने जो लोग करोड़ों करोड़ों का घोटाला किए हैं वो लोग भी माने बात कर रहे हैं। बताइए, भ्रष्टाचार जिसकी स्थापना में या जिसकी जननी है जिस पार्टी की भ्रष्टाचार, वो लोग भी आज माने ऐसी बातें कर रहे हैं। देश को किसी ने नहीं बेचा, देश को बेचने का काम किसी ने किया है?
आपने हाँ
देश के लोगों के मान स्वाभिमान को बेचने का काम किया है तो कांग्रेस पार्टी ने किया है।
अंग्रेजों के दलाले, अंग्रेजों की
और देश के मान स्वाभिमान की रक्षा करने का काम किसी ने किया है तो भारतीय जनता पार्टी ने किया है।
चलिए देखिए, यहां पर कुछ लोगों का यह कहना था, यहां पर कुछ लोगों का यह कहना था, उन्होंने आकर अपने प्रवक्ताओं को बताया भी कि आपको ये बोलना, तो मैं चाहूंगा आप में से कोई चिन्हित करे, कोई बात रखना चाहता है, खड़े होइए, आप बताइए।
हेलो, बात यह है कि इससे
देखिए, आपका प्रवक्ता यहां बोलता है तो आप ज्ञान देते हैं, और आपसे जब बोलने का बोला जाता है तो कोई बोलता नहीं है।
हाँ ठीक है, एक मिनट, एक मिनट,
आप कोई भी एक व्यक्ति खड़ा होइए, मुद्दे को रखिए।
बोलेंगे नहीं।
देखिए, यही तो होता है ना, और वो बोल रहे हैं सोचकर, आपको मंच पर आकर बोलने के लिए एक ताकत चाहिए, यही मैं चाहता था।
ये देखिए,
आप बार बार बीच में आ रहे हैं, आप बोलिए बात को।
हाँ ठीक है, बताइए क्या क्या।
मेरा सवाल ये है,
बोलते जाइए।
भाजपा कहती है कि किसानों के सम्मान में 2000 रुपया हम हर 4 महीने पे दे रहे हैं साल भर, लेकिन ये नहीं बताती कि कितने किसान पाते हैं, कितने किसान पाते हैं। नौकरी करने वाले को आप देते नहीं, टैक्स पेई को आप देते नहीं, दो जो मियाँ बीबी जो जिनके दो खाता चलता है उनको आप किसी एक को देते हैं, फिर देते कितने को हैं। रही इस बात इसकी कि आप दे कैसे रहे हैं, एक किसान को 500 रुपया पर मंथ दे रहे हैं, आप 6000 रुपया साल भर में दे रहे हैं। एक दिन की कीमत हो गई उसकी 17 रुपये। 17 रुपये आप देते हैं, लेकिन 1 लीटर डीजल जो किसान एक दिन जाता है तो 40 रुपये अधिक दे रहा है। आप 17 काट करके उसे 23 रुपये आप अधिक ले रहे हैं।
अरे इधर से ले लेते हैं एक सवाल, क्योंकि दो लोगों से मैंने पूछ लिया है। आप ये जरा बताइए, वो कुछ बता रहे हैं, आप नहीं ऐसे बोलिए, आप बताइए।
मोदी जी की सरकार ने 6000 रुपये तो दिया, लेकिन कांग्रेस और दूसरे दल के लोग बतावें कि 6 पैसा भी किसी के खाते में दिया, किसी के खाते में नहीं दिया।
ठीक है ठीक है, पीछे चला जाता हूं।
बता रहे हैं, एक मिनट देव, देव एक मिनट।
हाँ,
हाँ, कांग्रेस
70 लाख करोड़ एक मुफ्त कांग्रेस ने किसानों का कर्जा माफ किया है, ये जानकारी होनी चाहिए श्रीमान जी आपको। और पूरा सिंचाई सब माफ कर दी।
400 पार।
आप क्या बात करेंगे?
हाँ शशांक जी, <clears throat> चलिए, आपने किसानों के मुद्दों को उठाया था और किसानों पर एक सवाल भी वहां से आया। कई लोगों के जहन में ऐसी बातें आ रही होंगी, कई बार प्रवक्ता मंच पर जब बात कर रहे होते तो कार्यकर्ता और अन्य नेताओं को लगता। मैं देखो बता दूं आप सबको कि यहां रिप्रेजेंट जरूर कर रहे हैं चार लोग, लेकिन यहां पर मेरे सामने जो लोग मौजूद हैं ये भी उतने ही गणमान्य लोग हैं। राजनीति में भी कई लोग उतरे हुए हैं, कई लोग यहाँ की जमीनी हकीकत को बहुत बारीकी से जानते हैं, तो इनकी राय भी मेरे लिए उतनी ही अहम है। मैं लगातार आपको कह रहा हूं और आपकी बात को सुना जाएगा।
एक मिनट, हमारी बात हो।
बस क्योंकि वहां से एक सवाल आया, शशांक जी, कितने लोगों के खाते में जा रहा है या कितने रोजगार की बात है? मैंने पहले भी आपसे पूछा था कि भविष्य को लेकर आपकी क्या योजनाएं हैं, युवाओं की चिंता को, किसानों की कोई चिंता है अगर तो कैसे दूर करेंगे?
किसानों की चिंता को लेकर देखिए बहुत बड़ा काम, जिस क्षेत्र में हम बैठे हुए हैं, बागी जी हमारे मित्र हैं, इस जिस क्षेत्र में है पिछड़ा इलाका है, 8 घंटे बिजली के लिए हमको वो दिन याद है, 8-8 घंटा हम लोग धरने पर बैठे थे। यहाँ का स्थानीय विधायक उस धरने को खत्म करने के लिए, जिस पार्टी के यहाँ प्रवक्ता लोग हैं उनके समर्थित पार्टी के लोग, वो माने अपने गोली राइफल के साथ उस धरने को, यही का लाल है राजेश राय बागी, इसको धरने से उठाने के लिए लोग कोई कोर कसर नहीं छोड़े। लेकिन मेरे इस मित्र की महानता है और इसका वो जज्बा है, लगातार 8 दिन तक रहा। बीबीसी और उत्तर प्रदेश का जो समाचार है, प्रादेशिक समाचार, उससे न्यूज आया इस बागी के धरने को। और आज किसी को न धरना देना है और न किसी को ट्रांसफार्मर के लिए चंदा वसूलना है। गांव में भी 18 घंटे बिजली, यहां शेरपुर के शहीदाने वतन के लोग बैठे हुए हैं।
अब बिजली की स्थिति ठीक हो गई है?
अब बिजली बेहतर है,
18 घंटे बिजली देती है हमारी सरकार किसानों को।
पहले से तो बेहतर हुई।
जो लोग डीजल की बात,
हाँ हाँ आप बोलिए, पूछिए पूछिए बोलिए।
ठीक है, बताइए,
हम किसानों
हाँ एक मिनट सुन लीजिए, बिजली की स्थिति में
के सिंचाई की जो बिल
एक सेकेंड
कुछ बोल रहा है।
है उसको माफ कर दिए हैं।
ठीक है शशांक जी, वो काफी बोला, बोलिए बोलिए।
सुन लेते हैं, यही सुन लेते हैं। बिजली है कि नहीं है?
भैया आप शेरपुर के सभी निवासी, और आज से एक महीना पहले से लेके आज तक शाम को आप लोगों को बिजली मिलती है। यहाँ आज पुर में के 8 लोग शहीद हुए, अनगिनत लोग शहीद हुए उस कार्यक्रम को लेकर के जो हमारे देश के आजादी की लड़ाई लड़ी जा रही थी। आज शेरपुर के लोग रात को शाम से लेके 7 बजे से लेकर 9 बजे तक किसी को बिजली नहीं मिलती है। अगर ये बन के कहते हैं तो कहते हैं। और एक बात और मैं कह दे रहा हूं कि केवल भाजपा अपने अहंकार, मोदी जी को इस देश से हटना पड़ रहा है, तो ये भाजपा का अहंकार है जिसको आप लोग
जी जी बोलिए। चलिए ठीक है, अब इसको
400 पार,
देख रहे हैं,
राजनीतिक बहस पर नहीं जाएंगे।
400 पार।
देख रहे हैं।
बिजली की बात हुई, बिजली की स्थितियों की बात हुई। रघुनंदन जी, भारतीय जनता पार्टी के आने के बाद में इंफ्रास्ट्रक्चर को एक बड़े अचीवमेंट के तौर पर हर मंच पर रखा गया है। क्या आपको लगता है कि शेरपुर की और आसपास के क्षेत्रों की बिजली की स्थितियां सुधरी हैं, या अब भी आपको कुछ चुनौतियां हैं? तो आप बताएं कि इन क्षेत्रों में क्या चुनौतियां आती हैं और कब तक सुधार हो जाएगा जिनको उठाया गया है यहाँ पे।
देखिए, मैं तो एक बात कहना चाहता हूं कि ये भारत वो भारत है कि अब जहां भारत में आज भारत का नाम लिया जाता है, विश्व में भारत की पहचान बनी है, ये माननीय नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री जी के द्वारा बनी है। अगर प्रदेश में कोई पहचान बनी है तो माननीय योगी आदित्यनाथ बाबा जी के नाम से बनी है, बुलडोजर बाबा के नाम से बनी है। आज इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करते हो, आज उत्तर प्रदेश में हर जिला हर उत्पाद की एक व्यवस्था भारतीय जनता पार्टी कर रही है। यहीं पर हम सारा का सारा काम करेंगे जिससे यहाँ के लोग दूर नौकरी न करने जाएं, यहीं पर नौकरी करें, यहीं पे व्यापार करें। और इसी व्यापार के लिए मुद्रा योजना, निरी ऐसी योजनाएं चलाई है भारतीय जनता पार्टी ने, जो गरीबों का हित हो रहा है। जो माल देकर जो पैसा जबरदस्ती 8-8, 10-10% लेते थे, आज फ्री में गरीबों को धन मिल रहा बैंक से। और आज ये स्थिति है कि मैं गांव-गांव जा रहा हूं, माताएं कहती हैं भैया मोदी ना आए तो 5 साल की जो गारंटी है अनाज की वो नहीं मिलेगा।
ठीक है, दूसरा पक्ष, दूसरा पक्ष, ठीक है रघुनंदन जी, दूसरा पक्ष कुछ बोलना चाह रहे थे,
अनाज की गारंटी जो मनमोहन सिंह सरकार की थी, रही बात
सुनिए ना आप। देखिए दोनों पक्ष अब बोल रहा है, कांग्रेस के प्रवक्ता अगर बोल रहे हैं तो उनको भी सुनिए।
पूर्ववर्ती सरकार की ये योजना है, मनमोहन सिंह सरकार की, नए विधायक जी को जानकारी हो तो जान लें।
ठीक है,
और रही लाइट की बात तो बताई, कल्पनाथ राय कांग्रेस के बाद एक पावर हाउस को दिया है, देने का काम किए हैं इस क्षेत्र में। कल्पनाथ राय के बाद, कांग्रेस के बाद एक पावर हाउस यहाँ पर कोई लगा है, ये बता दे।
ठीक है।
हाँ, एक मिनट हमारी बात एक
अभी एक सवाल, एक राय साहब सवाल बीजेपी से क्योंकि आया है कि कोई ट्रांसफार्मर लगा है क्या, आप इस पर जवाब दें लोकल।
बोलिए भाई, कब ट्रांसफार्मर लगवा रहे हैं?
शशांक जी,
ट्रांसफार्मर तो मैंने यहां बैठी हुई जनता बताएगी, चंदा देकर के ट्रांसफार्मर नहीं ना लाया जा रहा है वर्कशॉप से जलने के बाद।
अच्छा, एक मिनट हमारी बात सुन लीजिए आप। अभी आपकी बात
एक एक करके सब बोलेंगे। शशांक जी से
मैं बोल रहा हूँ।
मेरा निवेदन है, एक एक करके जिसको चिन्हित किया गया उनको बोलने दिया जाए। शशांक जी को बात पूरी करने दीजिए।
तीन एक निश्चित रूप से सुनिए,
राय साहब अगला नंबर आपका, मैं आपके पास आपकी बात ली जाएगी, आपकी बात लेता हूं मैं।
कल्पनाथ राय जी ने निश्चित रूप से यहां हम सबको पावर हाउस दिया इस पिछड़े इलाके को, मैं इसको नहीं नकार सकता। लेकिन 3-3 4-4 अभी सब स्टेशन हमारी सरकार ने देने का काम, हाँ 3 3 3 3 सब स्टेशन, 3 सब स्टेशन अपनी विधानसभा में हमारी जो है उत्तर प्रदेश की सरकार ने उसको जो है बनवाने का निर्णय लिया और वो बन करके तैयार की स्थिति में है, ऐसा नहीं है।
ठीक है, ठीक है।
और ख्याल करिए ना, सुनिए सुनिए सुनिए, बिजली की बात मैं कर रहा हूं, सुनिए।
देखिए मैंने देखा आप राय साहब बड़ी देर से कुछ कहना चाह रहे हैं, उनकी बात।
देखिए, आज पचासों साल से जो गांव के 11,000 या LNT की जो भी तार और पोल थे जर्जर थे, आए दिन दुर्घटनाएं घट जाती हैं। गरीब का बेटा जब गाय चराने जाता है, पशु चराने जाता है, खेत खलिहानों को जाता है तो मर जाता था। लेकिन हमारी सरकार ने यह निर्णय लिया कि इन सभी जर्जर पोलों को, जर्जर तारों को बदलवाने का काम हम करेंगे और वह काम शुरू हो गया, वह काम शुरू हो गया।
ठीक है, जल्दी से आइए। ठीक है, अब समय सीमित है, प्लीज कृपया कर दूसरे मेहमान, और मैं जनता के बीच भी आ रहा हूं, जब माइक आए तब बोलिएगा ना, अभी क्यों बोल रहे हैं आप वहां से, रुक जाइए, आ रहे हैं आपके पास आ रहे हैं।
गांव
हाँ, सन 42 में हमारे गांव के जो लोग शहीद हुए थे उनके संदर्भ में मैं भाजपा से हमारी एक शिकायत है, मैं कह दूं, देश के प्रधानमंत्री 3 बार गाजीपुर आए हैं प्रधानमंत्री की हैसियत से, 5 बार ठीक है, लेकिन आखिरी बार इस बार जो आए हैं चुनाव के समय में डॉक्टर शिवपूजन राय का नाम लिए हैं। ये उनकी लायकियत है या नालायकियत है, आप सोच लें। हाँ, अच्छा, दूसरी बात, एक बात और आप सुन लिया जाए हमारी बात कम से कम।
मनोज सिन्हा मंच पे नहीं थे, मनोज सिन्हा मंच पे नहीं थे।
आपने 2G spectrum की बात की, 2G spectrum का इतिहास भूगोल हम बता दें।
अपने ही बिरादरी के थे कहते हुए भी शर्म आती है। कितना जीरो बना दे, 1.76 लाख करोड़ का घोटाला था, 1.76 लाख करोड़ का। अपने ही बिरादरी के अपने रिश्तेदार भी थे। कांग्रेस को बेइज्जत कर दिया, ठीक है। और नहीं सुन
राकेश जी, क्योंकि मेरे पास समय सीमित है,
कहे कि उस रिपोर्ट को आप निरर्थक नहीं
लिया जाए, हमारी बात काटेंगे नहीं,
शशांक जी, राकेश
साबित कर सकते, वो लिखित
हमारी
जी, मैं आप
रिपोर्ट है।
बात सुन ली जाए, हमारी बात सुन ली।
एक मिनट, एक मिनट, आपस में आप एक मिनट राकेश जी, क्योंकि समय सीमित होता है टेलीविजन डिबेट में, अगर हम कोई जनसभा में होते तो बात चलता।
हाँ हाँ।
आप चाहते हो मैं आपके बीच आ जाऊं? कितने लोग चाहते हैं तो ताली बजाइए एक बार। आप कौन कौन बोलना चाहते हैं वो हाथ ऊंचा करें। सब बोलना चाहते हैं? रुक जाइए, एक एक करके। हाँ जी आइए, एक एक करके, एक एक करके बोलिए।
पूछिए मुद्दा।
नहीं, मुद्दा नहीं, आप अगर कोई अपनी बात कहना चाहते हैं तो कहिए।
सुनिए, मां गंगा के पावन तट पर स्थित शहीद गांव शेरपुर, आज डिबेट में मैं कहना चाहता हूं कि शहीदाने शेरपुर वो शेरपुर है जो आजादी की लड़ाई में 8 लोगों ने कुर्बानी देकर के देश को आजाद कराने का काम किया था। जब आती है बिजली की समस्या, पूरा युवा शेरपुर के खड़े हैं, पूरा उत्तर प्रदेश के अंदर जब हाहाकार मच गया, 3 घंटा बिजली आती थी, इसी गांव के लोगों ने आवाज दिया, पखनपुरा के लोगों ने आवाज दिया, करैल के लोगों ने आवाज दिया कि बिजली 3 घंटे आ रही है। हम सभी लोगों ने जाकर के आमरण अनशन पर बैठने का काम किया। और आप एक खास बात जान लीजिए कि मोहम्मदाबाद पावर हाउस की बिजली की चाबी अफजाल अंसारी के घर रहती थी, जब वो चाहते थे।
सुनिए, मैं छोटी बात कर रहा हूं, ये बिजली की मैं समस्या बता रहा हूं। ये पहली ऐसी योगी जी की सरकार है, मोदी जी की, कि ढिबरी और लालटेन का युग था वो खत्म हो गया।
सारे एक ही।
मुद्दा पहले सुन लीजिए, कितने मुद्दा
आप परेशानी बता रहे हैं बिजली की, बिजली की परेशानी है किसी के पास? हाँ, एक आप परेशानी बता रहे हैं,
विपक्ष जो बात कर रहा है उसमें इनका मुद्दा ही नहीं, बिजली इनका मुद्दा नहीं, इनका मुद्दा संविधान और आरक्षण है।
मैं आपकी बात सुनूंगा ना। अरे मैं आपकी बात सुन, मैं आपके पास आऊंगा, कोई दूसरा मुद्दा भी तो होगा जिस पर आप बोल पाएंगे, थोड़ा शांति तो रखें। रुको एक,
एक मिनट। मैं भाजपा के प्रवक्ताओं से पूछना चाहता हूं कि मोदी जी को सत्ता में आए 10 साल हो गए, लेकिन मोदी जी की प्राथमिकता शिक्षा, स्वास्थ्य, महंगाई, रोजगार ना होके मंगलसूत्र, भैंस और विधवा, कांग्रेस की विधवा, यही स्मृति ईरानी जब यूपीए की सरकार थी तो 400 का सिलेंडर लेके रास्ता जाम करती थी।
आप बताइए, आप जवाब
देखिए, सपा और विपक्ष जितने लोग हैं, आप जितना मुद्दे पे बात कर रहे हैं वो मुद्दा आपका है नहीं, आपके मुद्दे में तो आप दे रहे नहीं के जवाब।
नहीं, आप इनका जवाब दीजिए ना भाई।
आपका जवाब था, आप कह रहे हैं कि महंगाई, जब जिस समय 400 का सिलेंडर था उस समय लोगों की आय 10,000 होती थी, आज लोगों की तनख्वाह 80 से 1 लाख हो गई है। तो तनख्वाह के तुलना में गैस सिलेंडर का दाम नहीं बढ़ा हुआ है। दूसरा सुनिए, आप अंदाजा लगाइए कि लोगों का जीवन स्तर सुधरा है कि नहीं सुधरा है।
थोड़ा जल्दी बोलिए ना, बाकी के लोग भी तो हैं। आप सब
लखनऊ से आने में,
देखिए पीछे भी लोग बैठे हुए हैं।
लखनऊ से लोगों को यहीं आने में, यही मोहम्मदाबाद एक दिन लग जाता है।
हाँ हाँ, मुझे पता है इंफ्रास्ट्रक्चर में काफी काम हुआ है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
3 घंटे में लोग आ रहे हैं।
अच्छा, बास्केटबॉल के कुछ प्लेयर थे, वॉलीबॉल के कुछ प्लेयर्स थे यहाँ पर। इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ, जल्दी आ जाओ, जल्दी आ जाओ, बड़ी देर से वेट कर रहे थे बच्चे।
मैं बता दूं, जहां तक कि शिक्षा की बात करूं तो शिक्षा में गा से गणेश पढ़ाया जाता था, आज गा से गधा पढ़ाया जाता है, ये किसकी then है? मैं ये कांग्रेसियों से पूछना चाहता हूं।
कोई जवाब देना चाहता? आप बैठिए बैठिए बैठिए, छोड़ दीजिए।
इन लोगों का सवाल शिक्षा पे है कि कांग्रेस ने गौ से गधा पढ़ाया किसकी then है? कांग्रेस ने पढ़ाया लेकिन शिक्षा को आपने बेच दिया, ये किसकी then है नहीं बोलेंगे। शिक्षा को बेच दिया किसकी then है नहीं बोलेंगे, लेकिन गौ से गधा, कौ से कबूतर पढ़ाया, कौ से कमल क्यों नहीं पढ़ाया, ये जरूर पूछेंगे। ये सवाल नहीं है, सवाल है अक्षर का, ज्ञान का।
चलिए आपस में नहीं, आपस में नहीं, एक एक।
फ्री कर दिया है, फ्री कर दिया है।
देखिए वॉलीबॉल के खिलाड़ियों की मैं बात कर रहा था, ये कोच हैं यहाँ पर, बच्चों को ट्रेनिंग देते हैं। कैमरे की तरफ बताइए आपकी यहाँ पर स्पोर्ट्स के लिए कैसा काम हो रहा है, युवाओं के लिए कितनी उम्मीदें बढ़ी हैं, या आपको लगता है कुछ काम हो रहा है?
बीजेपी गवर्नमेंट आई 2018-19 में खेलो इंडिया प्रोग्राम लाया, जिसके तहत युवाओं को 10,000 रुपये पर मंथ दिया जाता था ट्रेनिंग के लिए। अभी हाल ही में 95 लाख रुपए जो हमारे सांसद है वीरेंद्र सिंह मस्त, उन्होंने दिया है। गांव में 25 लाख रुपए का व्यायामशाला दे रखा है। और सपा बसपा गवर्नमेंट क्या बोलेगी, क्या दिए, कुछ बताएं, कुछ किए हैं स्पोर्ट्स के बारे में? यहीं प्रवक्ता बैठे हैं, कुछ है वो? अभी 95 लाख रुपए का मरम्मत चल रहा है, ये सब कुछ वही चल रहा था।
कोई बोलना चाहेगा आप में से?
और स्टेडियम की रही बात, तो स्टेडियम पहले से ही पास था,
चलिए फटाफट। हाँ
स्टेडियम सपा गवर्नमेंट के माननीय ओम प्रकाश सिंह मंत्री जी थे तो मिनी स्टेडियम दिए थे। और बिजली की बात यह रही है तो माननीय ओम प्रकाश जी मंत्री थे तो शेरपुर के लिए अलग फीडर बनवाए थे।
इधर आ जाओ,
अभी आज तक हैंड ओवर नहीं हो पाया। अभी टूटे फूटे हुए हैं, टूटे फूटे हुए हैं, कुछ नहीं हुआ।
उधर सामने देखो। मतलब ये कह रहे हैं उस समय पे काम शुरू हो गया था। ठीक है, आप बोलना चाहते हैं कुछ? इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ, जल्दी आओ।
हम ये कहना चाहते हैं कि हमारे गांव को जिसने भी दिया, आपको एक मंच सामाजिक रूप से पार्टियों को छोड़ के एक मंच लगाना चाहिए, जैसे हम लोग कुछ बोल सकें। हम ये कहना चाहते हैं कि हमारे शेरपुर को जिसने दिया वो सिर्फ भूमिहार प्रत्याशी ने दिया। ये मस्त जी आए, ये भी दिए, लेकिन उसके बाद कल्पनाथ राय, कुसुम राय, तमाम लोग जो भी दिया भूमिहार प्रत्याशी।
ठीक है, चलिए आप पीछे थोड़ा।
2 साल हो गया इस गांव के स्कूल के टूटे हुए। वोट देने के लिए वोट नहीं है, बस्ती में वोट देने जाना पड़ेगा। आज तक स्कूल नहीं बना। यही भाजपा की सरकार है। अब इससे ज्यादा हम क्या कहें, शर्म की बात है।
देखिए, मुद्दे जब इनके पास नहीं मिलते तो इस तरह के मुद्दे उठाएंगे। जितने भी डिलीवरी हुई है वो भाजपा ने किया है। ये सरकार केवल घोषणा करती थी और डिलीवरी किसी ने किया है तो भाजपा ने।
मुद्दा उठाया,
अरे प्राइमरी स्कूल का स्तर उठ गया, प्राइमरी स्कूल की संख्या बढ़ गई, पढ़ने वालों की संख्या बढ़ गई, टाइल्स लग गए हैं, बाउंड्री बन गई।
अब पीछे किसी को कुछ कहना है? देखिए फिर मत बोलिएगा कि जनता नहीं बोली, जनता से 50 बार मैंने बोल दिया कि बोलिए बोलिए।
अगर आज ये बीजेपी के प्रवक्ता बात करते हैं कि शिक्षा फ्री हो गई है, तो दिल्ली में सरकारी स्कूल जितने प्राइवेट स्कूल में बच्चे नहीं उतने दिल्ली सरकारी स्कूल में बच्चे हैं। और उत्तर प्रदेश में कितने सरकारी स्कूल में बच्चे हैं ये बताएं हमें। और उत्तर प्रदेश में कितने सरकारी स्कूल बने हैं ये बताएं। युवा बेरोजगार है। आज 60,000 वैकेंसी कांस्टेबल की निकली, वो भी रद्द हो गई। RO paper निकल रहा है, वो भी रद्द हो गया। जब पेपर लोक सेवा आयोग के पास जा रहे हैं तो ये बोल रहे हैं लाठीचार्ज हो जा रहा है बच्चों के ऊपर। यह है युवा बेरोजगार। आज युवा के ऊपर क्या काम किया है बीजेपी वाले, बताइए हमें।
छोड़ो छोड़ो,
पब्लिक स्कूल में जो जो है।
ठीक है
अभी तक फर्जी भर्तियां होती थी।
हाँ देखिए, आज से पहले इतनी भर्तियां आई कि माननीय शिवपाल ने एटा और इटावा से इसी Ghazipur के लड़के भर्ती में दौड़े, धूपे, कूदे और सब, और एटा इटावा के लड़के भर्ती हुए चले गए। हाँ, और कुछ नहीं किया गया।
हम समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता से पूछना चाहता हूं कि सपा के सरकार में जो बात गुंडा माफिया
हाँ हाँ, चुप चुप, हमको जवाब दे।
कर्फ्यू लगता था, उसके बाद सपा ने क्या किया है इसके बाद?
सपा ने सुन लिया जाए, सुन लिया जाए, हमारी बात सुन ली जाए, हमारी बात सुन ली जाए।
ठीक है, अब मैं मंच पर दोबारा जा, देखिए आप सब बोल चुके हैं, मैंने सबको मौका दिया जितना।
हम सपा प्रवक्ता की तरफ से हम एक सेकंड नहीं,
एक सेकंड, ना ना, हमारा ये कहना है,
ये माननीय मुलायम सिंह यादव
मैं आ रहा हूं राय साहब, एक
तमाम लोग जिस मन मिजाज के हों सब कुछ कह रहे हैं। मैं एक कहना चाहूँगा, कोई कह रहा है कि पावर हाउस की चाबी अफजाल के साथ थी, कोई विधायक की शिकायत कर रहा है। मैं कह रहा हूं कि कोई भी मुल्क का कोई भी नेता जब मंच पर चढ़ता है तो कहता है कि जनता महान है, इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन वही जनता जब फैसला ले लेती है तो जनता महान नहीं, लाख के बावजूद मोहम्मदाबाद का विधायक मोहम्मदाबाद की जनता चुनती है। और एक तारीख को मुकेश कुमार का गाना है कि पब्लिक है सब जानती है, अंदर क्या है बाहर क्या है सब पहचान।
चलिए अब एक एक करके संक्षेप में,
उत्तर प्रदेश की तत्कालीन सरकार, मुलायम सिंह की सरकार, सपा की सरकार ने एक कलम से पूरे उत्तर प्रदेश में 900 विद्यालयों को एड दिया, जिसमें शेरपुर के 2 विद्यालय एडेड हुए, जिसमें एक विद्यालय अभी भी एडेड है और दूसरा विद्यालय अपने ही नालायकियत के चलते ध्वस्त हो गया। ठीक है, हाँ, और एक मिनट सुन लिया जाए,
मैं बता रहा हूं अभी जिन विद्यालयों को
समय सीमित
नहीं अब सुन लिया
सुनिए
होता है, देखिए
जाए,
सुनिए सुनिए सुनिए,
प्लीज समय सीमित होता है, माफी चाहूंगा, एक एक करके मुद्दा रखिए ना।
अब बात।
मैं
अगर हम इसको भाषण की रैली बना देंगे तो बात खत्म हो जाएगी।
खुद शिक्षा से जुड़ा एक व्यक्ति हूं और ख्याल करिए, अभी 67,000 की वैकेंसी को उत्तर प्रदेश की सरकार ने, जो प्राथमिक विद्यालयों में एक हेडमास्टर के पास 3-3 विद्यालयों के चार्ज होते थे, आज कोई हेडमास्टर नहीं कह सकता है कि मैं 3 विद्यालयों के चार्ज पे हूं। सबको एक एक विद्यालय दिया हुआ है। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षक संघ के जो सहायता प्राप्त विद्यालय हैं, आपके यहां भी शेरपुर शहीद स्कूल है और आपका ही अष्ट शहीद स्कूल भी है। ख्याल करिए वहां शिक्षकों की स्थिति क्या थी, लग रहा था, हम लोग उसको देखे हैं बड़ी नजदीक से कि विद्यालय टूट जाएंगे। समाजवादी पार्टी की सरकार ने कोई वैकेंसी नहीं दी, लेकिन हमने उन विद्यालयों को बचाने का काम किया है शिक्षकों की नियुक्ति करके।
ठीक है शशांक जी, आप समय सीमित है मेरे पास, आप फाइनल अपना कमेंट दें। आपको इस बार क्यों उम्मीदें हैं? मैं देख रहा हूं कि अभी यहां पर बहुत सारे मुद्दे उठाए गए, सब पर आपस में बड़ी बहस भी हुई, लेकिन
ये आपकी सरकार ने की है।
इंडिया गठबंधन की सरकार बनने जा रही है इस बार।
क्यों?
उत्तर प्रदेश की सरकार ने, योगी आदित्यनाथ की सरकार ने खिचड़ी बनवाना प्रारंभ
एक मिनट शशांक जी, एक शशांक जी समय
अग्निवीर योजना समाप्त, गरीबों को 10
कर दिया। जिनके पॉकेट में पैसा नहीं जा रहा है वो कह रहे हैं कि खिचड़ी चुराई जा रही है।
क्यों बनने जा रही है, क्यों ये वादे, इन वादों का असर होगा ये आपको लग रहा है?
ऐसी बात नहीं है।
वादों का असर है।
ठीक है, एक फाइनल कमेंट आपका भी चाहूंगा मैं रघुनंदन जी, आप लोगों को क्यों भरोसा है कि एक बार फिर आप लोग आ रहे हैं, एक जैसा एक एक करके तमाम राजनीतिक दलों ने
देखिए, मैं इतना जानता हूं, जो करता है उसे मिलता है। मोदी जी हर गरीब के साथ हैं, हर बहन के साथ हैं, हर व्यापारी के साथ हैं। और योगी जी ने गुंडों को पस्त कर दिया है, या यहाँ नीचे हैं या ऊपर हैं, इसलिए आ रही है।
बहुत सारे मुद्दे करेंगे इस पे बात।
और जनता ये सब जानती है, ये सब पहचानती है
अब चलिए, सबसे पहले तो मैं ठीक है रघुनंदन जी,
एक
कौन क्या दे रहा है।
आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।
मुद्दा बता दिए किस मुद्दे पर वापस आ रहे हैं।
और शेरपुर की जनता को नमन, सर झुका के, बहुत शानदार ऑडियंस, मैंने इतने शोज किए, एक बार जोरदार तालियां आपके लिए, जोरदार तालियां। इस खास पेशकश में इतना ही।